जिसे गुजरात दंगों का पोस्टर बॉय बनाया गया, अब वो Gujrat Model को फेल बता रहा है। जिसने गुजरात सरकार को दी थी सबसे बड़ी चुनौती, वो अब दिन रात गुणगान कर रहा है। सियासत में सब कुछ बदलता रहता है, मगर इस बार तो कुछ बड़ा ही बदलाव दिख रहा है। जिसे 2002 में कट्टर हिंदू बनाया गया, अब वो हिंदुत्व की राजनीति से तौबा कर रहा है, दलित बहुजन की बात कर रहा है। जिसने आरक्षण के लिए आंदोलन चलाया, अब वो हिंदुत्व की बात कर रहा है। सब जगह सियासत बदलती है, मगर गुजरात में तो उलट पलट हो जा रही है। जो पहले मुसलमानों का सफाया करना चाहता था, वो अब मुसलमानों को अपना भाई बता रहा है, और जो हिंदू मुस्लिम भाईचारे की मिसाल दिया करता था, अब सांप्रदायिक हुआ जा रहा है। सियासत में सांप्रदायिकता का घालमेल तो होता है, मगर इतना घालमेल सिर्फ गुजरात में दिख रहा है। खैर, चुनाव है तो चेंज, परिवर्तन, बदलाव दिखेंगे ही, मगर गुजरात तो गुलाटियां मारकर 360 डिग्री हो जा रहा है। नमस्कार, मैं samar raj, bolta hindustan में आपका स्वागत है। ये है गुजरात दंगों के पोस्टर बॉय Ashok Mochi, जिनके जीवन में परिवर्तन की कहानी हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं। ये है गुजरात में आंदोलन के पोस्टर बॉय Hardik Patel, जिनकी राजनीति में परिवर्तन की कहानी हम सब देख रहे हैं, हैरानी से देख रहे हैं। 20 साल पहले अपने युवा दौर में Ashok Mochi दंगे कर रहे थे, मुसलमानों को अपना दुश्मन मानकर मार रहे थे, काट रहे थे, कत्लेआम कर रहे थे। उन्हें सपना दिखाया गया था मुस्लिम मुक्त गुजरात का, उन्हें सपना दिखाया गया था हिंदुत्व का, हिंदूमय गुजरात का, उन्हें सपना दिखाया गया था सुनहरे हिंदू राष्ट्र का। दो दशक बाद 2022 में उनके विचार में न सिर्फ परिवर्तन दिख रहा है, बल्कि सीधा सीधा यू टर्न दिख रहा है। जिन्हें दंगाई कहा करते थे उन्हें अब भाई माना करते हैं, जिन्हें भाई कहा करते थे उन्हें अब दंगाई माना करते हैं। मगर सबसे हैरत की बात है कि दलित पिछड़े आदिवासियों की बात करते हैं, बहुजन मिशन की बात करते हैं, हक अधिकार आरक्षण की बात करते हैं, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं, हिंदू धर्म की नहीं बौद्ध धर्म के अनुसरण की बात करते हैं। जय श्री राम बोलकर जिन्होंने फैलाया था उन्माद, अब वो कांशी राम की तरह बात करते हैं। मगर ये तो कहानी थी उन्माद से भाईचारे की ओर आने वाले Ashok Mochi की, ठीक उलट कहानी है उल्टे रास्ते लौट जाने वाले Hardik Patel की। सात साल पहले पाटीदार आंदोलन के नाम पर हार्दिक ने जब गुजरात सरकार को चुनौती दी थी तो देश भर में किसान वर्ग के लोगों की नजर में क्रांतिकारी बन गए। 2017 के चुनाव में भाजपा को आरक्षण विरोधी बताकर दिन रात कैंपेन कर रहे थे और विपक्षी चेहरों में सबसे चर्चित नेता बन गए। चुनाव में भाजपा को भारी नुकसान भी हुआ, मगर सरकार बची रही। इस नुकसान में हार्दिक का क्या योगदान था उस पर दो राय हो सकती है, मगर फिलहाल घटनाक्रम ये हुआ कि वो congress में शामिल हो गए। मगर 2019 के चुनाव में भाजपा की भारी विजय के बाद उनका हृदय परिवर्तन होने लगा। धीरे धीरे भारतीय जनता पार्टी के प्रति नरम होते गए और आखिर में उसी में शामिल हो गए। किसानों के हक अधिकार आरक्षण की बात करने वाले Hardik Patel अब हिंदू मुसलमान की बात कर रहे हैं।
भाईचारे की बात करने वाले Hardik Patel अब लव जिहाद की बात कर रहे हैं। भगत सिंह जैसा क्रांतिकारी होने का दावा करने वाले Hardik Patel अब भूपेंद्र सिंह पटेल जैसे पैदल हुए जा रहे हैं। उनके जीवन में हुए इस परिवर्तन को बदलाव कहा जाए या दबाव कहा जाए, मगर सही चुनाव तो नहीं कहा जा सकता। बात बात में हक, अधिकार, भाईचारे की बात करते थे हार्दिक, अब हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, जिसे सकारात्मक बदलाव तो नहीं कहा जा सकता। कम से कम सीख ले सकते हैं Ashok Mochi से, जो मान रहे हैं नफरत से कोई नेक काम नहीं हो सकता है। सरकार का तरफदार हुआ जा सकता है, मगर आम आदमी का तरफदार नहीं हुआ जा सकता है।